तो दोस्तों, welcome back to my channel. आलू पराठा तो आप सभी ने खाए होंगे, तो चलिए आज हम एक ऐसा नाश्ता बनाते हैं जो शायद पहले आपने नहीं बनाया होगा। तो सबसे पहले हमने हाफ कुक किए हुए आलू को अच्छे से कद्दूकस कर लिया, आटे में, गेहूं के आटे में उसको मिला लिया और उसमें डाले चिली फ्लेक्स, हरी मिर्च, हरा धनिया, चाट मसाला, जीरा पाउडर और थोड़ा सा खड़ा जीरा और प्लेन नमक डालकर थोड़ा सा तेल डाला और अच्छे से कड़ा आटा गूंथकर तैयार कर लिया। एक से दो मिनट तक आटे को सेट होने के लिए छोड़ दिया। तब तक कढ़ाई में तेल रख के उसे भी गर्म होने के लिए रख दिया। कढ़ाई में तेल गर्म हो गया है। अब ये देखिए, हम इसकी पतली पतली पूरियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। ये पूरियाँ खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती हैं। आप इन्हें बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं और घर में भी नाश्ते में भी इनको बना सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, साथ ही साथ बहुत ही क्रिस्पी भी लगती हैं। तो यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप भी इसे बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और ध्यान रहे, इसमें जो आलू लेने हैं वो हाफ कुक होने चाहिए, अच्छे से बॉईल, मतलब पूरे बॉईल नहीं होना चाहिए इनको। तो आप भी इसे बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.